दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अगर आप रोजाना विटामिन ई का सिर्फ एक कैप्सूल लें तो आपकी बॉडी में कई सारे चेंजेस हो सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन विटामिन ई न सिर्फ आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाता है, बल्कि आपके हार्ट की हेल्थ से लेकर आपकी इम्यूनिटी तक को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि विटामिन ई आपकी बॉडी के लिए कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसे किन सोर्सेज से प्राप्त किया जा सकता है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग जर्नी की शुरुआत करते हैं और जानते हैं विटामिन ई के अमेजिंग बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों, विटामिन ई एक फैट सॉल्युबल विटामिन है जो सात अलग-अलग कंपाउंड से बनता है, जिन्हें अल्फा टोकोफेरॉल्स कहते हैं। विटामिन ई के अंदर जितने भी हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं वह सभी इन कंपाउंड्स में छुपे होते हैं। विटामिन ई लेने का सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट फायदा यही है कि यह आपकी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें फ्री रेडिकल्स बनते हैं जो सेल्स को डैमेज करते हैं और शरीर में कई प्रकार की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं। विटामिन ई ऑक्सीडेटिव डैमेज को कम करके उम्र बढ़ने के साथ-साथ स्किन, किडनी और हार्ट जैसी समस्याओं से बचाता है। विटामिन ई लेने का दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट मिलता है हमारे हार्ट की हेल्थ को। यह शरीर में एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करता है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है। इसके साथ ही यह नसों में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को भी कम करता है, जिससे हार्ट अटैक, बीपी और अन्य कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम्स का खतरा कम हो जाता है। विटामिन ई लेने का तीसरा फायदा उन लोगों को मिल सकता है जिनके अंदर non alcoholic fatty liver disease है, यानी जो शराब का सेवन नहीं करते फिर भी उनका फैटी liver है। ऐसे लोगों के लिए विटामिन ई बहुत लाभकारी हो सकता है। यह liver में जमा होने वाले फैट को कम करता है, जिससे liver हेल्दी रहता है और सिरोसिस जैसी गंभीर समस्याओं से बचाव होता है। विटामिन ई का चौथा फायदा आपकी स्किन के लिए है। इसका मोस्टली यूज आजकल ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाने में होता है, क्योंकि यह स्किन में कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाता है, जिससे स्किन टाइट और इलास्टिक रहती है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो स्किन को इलास्टिसिटी और टाइटनेस देता है। विटामिन ई स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है और उसे हेल्दी बनाता है। विटामिन ई का पांचवा फायदा आपके ब्रेन के कॉग्निटिव फंक्शन को सुधारना है। कॉग्निटिव फंक्शन का मतलब है चीजों को देखकर उन्हें माइंड में याद रखने की क्षमता। विटामिन ई के नियमित सेवन से ब्रेन की मेमोरी और याददाश्त में सुधार होता है। इसके साथ ही यह अल्जाइमर डिजीज जैसी बीमारियों का खतरा भी कम करता है। विटामिन ई का छठा फायदा आपकी इम्यूनिटी को मिलता है, क्योंकि यह आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, जिससे बार-बार बीमार पड़ने की समस्या कम हो जाती है और यह शरीर को बीमारियों से लड़ने में भी मदद करता है। विटामिन ई का सातवां लाभ आपके लंग्स यानी फेफड़ों को मिलता है। यह लंग्स को पॉल्यूशन के असर से बचाता है और अस्थमा जैसी बीमारियों का खतरा कम करता है। यह लंग्स की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, जिससे फेफड़ों में बार-बार होने वाले इन्फेक्शन का खतरा कम होता है। दोस्तों, ये सभी विटामिन ई से आपकी बॉडी को मिलने वाले बेनिफिट्स हैं। अब बात करते हैं विटामिन ई के फूड सोर्सेज के बारे में। तो दोस्तों, vitamin E wheat germ oil, सनफ्लावर सीड्स, बादाम, मूंगफली, ब्रोकली, पालक, टमाटर, कीवी, मैंगो और एवोकाडो में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आप विटामिन ई के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। आमतौर पर ये 200 mg या 400 mg की डोज में आते हैं। आपको रोजाना एक कैप्सूल खाना खाने के बाद लेना चाहिए। एक बात ध्यान जरूर रखें, विटामिन ई एक फैट सॉल्युबल विटामिन होता है, इसलिए इसे ज़्यादा मात्रा में या लंबे समय तक लेने से आपकी बॉडी में यह जमा होने लगता है, जिसकी वजह से साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और बच्चों को भी विटामिन ई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा होगा। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe कीजिए तथा शेयर कीजिए। अपना और अपनों का ध्यान रखिए और देखते रहिए सेहत सूत्र।